प्रदेश में जहरिली शिराब से हुई मौतों के बाद पुलिस प्रिशासन अवेद शिराब के खिलाफ सक्त रवईया अपनाय हुआ है पुलिस मिलावटी शिराब का कारोबार करने वालों की धर पकड़ कर उन्हीं सलाखों की पीछ भेज रही है इसी कड़ी में कानपुर के घाटमपुर कोदवाली की पुलिस ने चापे मारी कर एक से पचास पेटी शराब बरामत की साथ ही तीन लोगों को भी गरफतार किया वहीं SSP ने बताया कि बरामत की गई SUV कार कल्लू मिश्रा की है और उस पर भाजपा का जंडा लगा हुआ है पुलिस से बचने के लिए ये लोग जिस पार्टी की सरकार होती है उस पार्टी का जंडा लगा कर चलते हैं उदर बांदा में पुलिस को एक बार फिर से बड़ी सपलता हासिल हुई है जहां मुगबिर की सूचना पर पुलिस और आपकारी टीम ने संयुक्त कारवाई करते हुए कोरम गाउं में छापे मारी कर अवैद शराब की बड़ी खेप पकड़ी बरामत की गई बारह सो पेटी शराब हरियना की बनी हुई है जिसकी कीमत पचास लाग से अधिक बताई जा रही है इसमें सूचना मिली थी कि हरियना से आई हुई शराब यहां पे रखी जा रही है यह भूरा पटेल सनफ राम फिशोर पटेल का बोरिंग पर बना हुआ कमरा है यहां पर रखे जाने की सूचना मिली थी इस पर हमारे आपकारी विभाग और पुलिस की संजिट चीम दोरा इस पे शापा मारा गया हाला कि टीम के पहुचने से पहले ही शराब माफिया मौके से फरार हो गए थे फिलहल पुलिस ने बरामद शराब को सील कर मामले की जाश शुरू कर दी है पंजाब के सिरी टीवी के लिए कानपुर से हम रिष्टरपाथी और बांदा से जफर एहमत की रिपोर्ट